टनल में फसे 41 मज़दूरों के लिए और उनको बचाने वालों के लिए भी आज 13 दिन है नया दिन नई शुरुआत भासकर जी हमारे साथ है भासकर जी आज का क्या अपडेट लग रहा है अभी तक क्या सिचुएशन है नया दिन हमारे लिए नई उमीदे नई आशाएं और नया विश्वास लेकर के आया है और अंदर जाकर के जो अभी मैंने पाया है कि हमारा काम बिलकुल 104 रूप से चल रहा है और उमीद करते हैं कि आने वाले 12-14 घंटों में हम अपना काम कंप्लीट कर पाएंगे और दूरों को शकुषल उनके परीजनों के साथ मिलाने का काम कर देंगे जो रात तक जानकारी आ रही थी तो माना जा रहा था कि तकरीबन 48 मीटर तक हम अंदर पहुचे हैं लेकिन उसमें अभी कोई मतलब उसमें क्या पाइप में कोई दिक्कत है जो डाला गया है क्या मुह म थोड़ी सी पिचकन आ गई थी तो उस हिस्से को हमको काट करके निकालना पड़ रहा है वो काम अभी चल रहा है तो वो पाइप का जो पाइप डलने का सिलसला तो कौन से मीटर से शुरू होगा अब तो देखिए अगर दो मीटर हमने काटा है तो फिर से वापस 46 से आखरी सवाल सर मुझे मालूम है आप भी बहुत दिनों से यहां लगे और अभी आपको फिर से अंदर जाना है लेकिन हरोज हम एक टाइम की उमीद मांग रहे हैं तो आज क्या लग रहा है कि अगले पांच मीटर जो है वो आसान रहने वाले हैं यानि कि बावन मीटर तक क का अब जो रास्ता है वो आसान रहेगा अभी फिलहाल अबडीट है कि पाइप का जुम्मू है उसमें पिचकन आगी जैसे बोल रहे हैं कि थोड़ा डिफॉर्म हो गया उसको या तो काटा जाएगा या सीधा किया जाएगा तो उसको काटा जा रहा है इसलिए ड्रिलिंग से अब आगे की तरह में बड़ेगा